हमारा billing पैराग्लाइडिंग एसोसिएशन के नाते ये प्रयास है कि हर वर्ष कोई ना कोई इवेंट यहाँ पर होता रहे ताकि रेगुलर एक्टिविटी इस घाटी में चलती रहे। और इस वर्ष एक्यूरेसी चैम्पियनशिप में हमारे स्थानीय जो पायलट हैं उन्होंने बढ़ चढ़ कर के हिस्सा लिया है और छोटे छोटे बच्चे भी पार्टिसिपेट करने लगे हैं। मुझे विश्वास है कि आने वाले समय में जब यहाँ पर पैराग्लाइडिंग इंस्टीट्यूट जो है वो काम करना शुरू कर देगा तो उससे बहुत ज़्यादा लाभ जो है प्रदेश के, देश के बच्चों को होगा। जिस प्रकार की सुविधाएं और उड़ने के लिए बेहतर परिस्थितियाँ यहाँ पर हैं, मुझे नहीं लगता कि पूरे विश्व में किसी दूसरे स्थान पर होंगी। जहाँ तक billing पैराग्लाइडिंग एसोसिएशन का सवाल है, हम एसोसिएशन के नाते ये कोशिश करेंगे कि अगले वर्ष भी जो वर्ल्ड एक्यूरेसी चैम्पियनशिप है उसको यहाँ पर करवाएं और एशियन गेम्स के लिए भारत की जो टीम जाएगी उसमें यहाँ के जो पायलट्स हैं वो उसका प्रतिनिधित्व करेंगे और देश के लिए मेडल जीत करके लाएंगे। billing paragliding site जो है अभी विश्व की जो रैंकिंग है उसमें इसका दूसरा स्थान है। हमने वर्ल्ड कप के दौरान प्रयास किया था कि यहाँ पर जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको इम्प्रूव करें, टेक ऑफ साइट को इम्प्रूव किया गया है, लेकिन जो टेक ऑफ साइट है वहाँ पर कुछ निजी भूमि है जिसको कि अभी अधिग्रहित किया जाना है। उसके लिए सरकार जो है शीघ्र ही कार्रवाई करके उसको एक्वायर करेगी ताकि जो टेक ऑफ साइट है वो बिना किसी बाधा वहाँ से पायलट जो हैं वो टेक ऑफ कर सकें। अन्य सुविधाएं वहाँ पर अभी और देना आवश्यक है, जिसके लिए जो टूरिज़्म डिपार्टमेंट है वो फंड सैंक्शन करेगा ताकि वहाँ पर बेहतर टॉयलेट्स, पार्किंग और मेडिकल बैकअप जो है वहाँ पर उपलब्ध रहे पायलट्स के लिए। और जहाँ तक लैंडिंग की बात है, लैंडिंग में कुछ भूमि तो पहले ही एक्वायर की जा चुकी है और उसके साथ साथ जो साथ लगती भूमि है ताकि वहाँ पर कोई ऐसा निर्माण आगे ना आ जाए जिससे कि जो लैंडिंग साइट है उसमें लैंड करने के लिए पायलट्स को बाधा आए, उसके लिए भी प्रयास किए जाएंगे। और कोशिश हमारी ये है कि जहाँ इसको एक खेल के रूप में देखा जाता है, ये बहुत ज़्यादा इसका कंट्रीब्यूशन लोकल इकोनॉमी को बूस्ट करने में भी है। जहाँ बच्चे फ्लाइंग सीख रहे हैं वहीं पर इससे उनको आय का साधन भी मिला है, न केवल पायलट्स को बल्कि जो छोटे यहाँ पर होटल्स हैं, रेस्टोरेंट्स हैं या यहाँ पर जो छोटे गेस्ट हाउसेस लोगों ने बना करके रखे हैं उनको भी पूरे के पूरे वर्ष का कारोबार मिला है, क्योंकि टूरिस्ट जब से यहाँ पर वर्ल्ड कप हुआ है तो उनकी तादाद बढ़ गई है। तो मुझे लगता है कि उस चीज़ को देखते हुए इन सारी चीज़ों को कैसे कंट्रोल किया जाना है इसके ऊपर जो विभाग है हमारा टाउन एंड कंट्री प्लानिंग का, वो विचार कर रहा है कि रेगुलेट कैसे चीज़ों को किया जाए ताकि ये जो इसकी सुंदरता और उड़ने के लिए जो बेहतर माहौल चाहिए वो सारी चीज़ें बची रहें। उसके ऊपर एक मास्टर प्लान तैयार करके उसको शीघ्र ही हम नोटिफाई करेंगे।